हेलो दोस्तों and welcome to the channel. इस पर्टिकुलर वीडियो में हम SSC CGL के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। इस बार पहली बार जो SSC CGL का टियर 2 का एग्जाम है यानी मेंस का जो एग्जाम है उसमें जनरल स्टडीज के क्वेश्चन आए हैं, सामान्य अध्ययन से क्वेश्चन आए हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में 2 मार्च को जितने भी जनरल स्टडीज के क्वेश्चन आए हैं उनको कंपाइल कर दिया गया है। हम हमारे चैनल पे जनरल स्टडीज के जो मेंस के क्वेश्चन हैं उन्हें सेपरेटली shorts के सेक्शन में डिस्कस कर रहे थे। इस पर्टिकुलर वीडियो में आप लोगों की सुविधा के लिए जो 2 मार्च में जितने भी जनरल स्टडीज के क्वेश्चन थे उनको कंपाइल कर दिया गया है। एक दो ऐसे क्वेश्चन हैं जो थोड़े लॉन्गर वीडियोस डिमांड करते हैं। जब हम लॉन्गर वीडियोस में क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे तब हम उन एक दो क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेंगे। बाकी जितने भी 2 मार्च को मैक्सिमम क्वेश्चंस आए हैं उनको इस वीडियो में कंपाइल कर दिया गया है। आई होप आपको ये सेशन यूजफुल लगेगा। Thank you for watching. Hello दोस्तों, इस डिस्कशन में हमने SSC CGL mains में पूछे गए जनरल स्टडीज के क्वेश्चन को डिस्कस किया है। प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत काल में तबकात ए नासिरी की रचना किसने की थी? तबकात ए नासिरी की रचना करी थी सी मिन्हाज उस सिराज ने। ये एक फारसी हिस्टोरियन था एंड इस किताब में उसने हिस्टोरिकल अकाउंट बताया है इस्लामिक वर्ल्ड का 1260 एडी तक। ये जो किताब है इसको इसने लिखा था पर्शियन लैंग्वेज में सुल्तान नसीरुद्दीन महमूद के लिए, जो ममलूक डायनेस्टी का शासक था। इस किताब में जो पहला बंगाल में मुस्लिम रूल हुआ था उसके बारे में भी बात करी गई है एंड ये पहली किताब है जो ऐसा अकाउंट देती है। प्रश्न है, भारत में पहली बार प्राक्कलन समिति एस्टिमेट्स कमेटी का गठन किस वर्ष किया गया था? इंडिपेंडेंट इंडिया में पहली बार एस्टिमेट्स कमेटी का गठन किया गया था बी 1950 में। जो ये कमिटीज थी इनको एस्टैब्लिश कर लिया गया था 1921 में, बट पोस्ट इंडिपेंडेंस पहली बार गठित किया गया था बी 1950 में on the recommendations of finance minister John Mathai. इस कम्युनिटी के जो मेंबर होते हैं वो लोकसभा से इलेक्ट होते हैं एंड टोटल 30 मेंबर्स को इलेक्ट किया जाता है। इस कमेटी का जो टाइम पीरियड है वो एक साल का है। प्रश्न है, पहचाने की निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हमें ये तीन कथन दिए गए हैं एंड हमें सही उत्तर को चूज करना है from the options given below. पहला कथन है, हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड एचसीएल को 9 नवंबर 1967 को शामिल किया गया था। ये स्टेटमेंट सही है। खेतरी कॉपर कॉम्प्लेक्स राजस्थान में स्थित है, ये स्टेटमेंट भी सही है। मिनरल एक्सप्लोरेशन कंसल्टेंसी लिमिटेड का मुख्यालय जयपुर में है, ये स्टेटमेंट गलत है। जो मुख्यालय है वो नागपुर में है। तो सही उत्तर हो जाता है ए केवल एक और दो सही हैं। हेलो दोस्तों, इस डिस्कशन में हम SSC CGL के मेंस में जो जनरल स्टडीज के क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्हें डिस्कस कर रहे हैं। प्रश्न है, भारत के संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य का विचार है? भारत के संविधान के कौन से पार्ट में वेलफेयर स्टेट की बात करी गई है? सही उत्तर है ए, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत, directive principles of state policy. जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का पार्ट फोर है उसमें आर्टिकल 36 से 51 प्रोवाइडेड है एंड ये डीपीएसपी माने directive principles of state policies को कंटेन करता है। जो डीपीएसपी हैं ये आइडियल्स हैं जो स्टेट को फॉलो करने चाहिए, अपने दिमाग में रखने चाहिए, ताकि वो लोगों के वेलफेयर के लिए पॉलिसीज और लॉज को इनैक्ट कर सकें। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत गठित किया जाता है? जो आर्टिकल 280 के तहत कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है वो है सी वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन। आर्टिकल 280 के तहत कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया प्रोवाइड करता है फाइनेंस कमीशन को। ये एक क्वाजी जुडिशियल बॉडी है जिसके बहुत सारे फंक्शन हैं, बट जो मेजर फंक्शन है वो है to recommend the allocation of funds from centre to state. इसको कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा हर पाँच साल में। जो लेटेस्ट फाइनेंस कमीशन है वो है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन, जिसके जो चेयरमैन है वो है एन के सिंह। आप बाकी के क्वेश्चंस को इस playlist में चेकआउट कर सकते हैं। Thank you for watching. प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय निवेश कोष, नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? हमें ये तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं एंड हमें सही उत्तर को चूज करना है। पहला कथन है, इसे 2005 में बनाया गया था, ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट नंबर टू है, अपनी वार्षिक आय का 75% स्वास्थ्य, शिक्षा और रोजगार को बढ़ावा देने वाली योजनाओं के लिए उपयोग किया जाना था। ये स्टेटमेंट इस फंड के बारे में सही है। तीसरा है, इसे 2018 में भंग कर दिया गया है, ऐसा नहीं हुआ है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। तो सही उत्तर हो जाता है चार, केवल स्टेटमेंट वन और दो सही है। प्रश्न है, भीमबेटका पुरापाषाण काल का एक प्रसिद्ध स्थल है। ये पैलियोलिथिक पीरियड का एक प्रसिद्ध स्थल है। यह भारत के किस राज्य में स्थित है? जो भीमबेटका केव्स हैं वो पाए जाते हैं डी मध्य प्रदेश में। ये मध्य प्रदेश की रायसेन डिस्ट्रिक्ट में पाए जाते हैं एंड इनको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा प्राप्त है। ये जो है कंसिस्ट करते हैं सेवन हिल्स के, जिसमें साढ़े सात सौ से ज़्यादा रॉक शेल्टर्स हैं जो 10 किलोमीटर के रेडियस में पाए जाते हैं। प्रश्न है, वह अधिनियम जिसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से भी जाना जाता है, वो क्या है? वह एक्ट जिसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जाना जाता है, वो है बी भारतीय परिषद अधिनियम 1909 इंडियन काउंसिल एक्ट ऑफ़ 1909 जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म है, उसका नाम आया है उस समय के secretary of state for Indian affairs Lord John Morley और viceroy of India Lord Minto के नाम पे। इस एक्ट ने लेजिस्लेटिव काउंसिल का साइज़ इंक्रीज किया एंड कम्युनल रिप्रेजेंटेशन के सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। प्रश्न है 1897 में खोजा गया पहला बी विटामिन निम्नलिखित में से कौन सा था? 1897 में खोजा गया पहला बी विटामिन था डी थायमीन या फिर थियामाइन। जो थायमीन है, ये एक विटामिन है जो फ़ूड और डाइटरी सप्लीमेंट्स में पाया जाता है। इसके जो फ़ूड सोर्सेज हैं, वो इंक्लूड करते हैं होल ग्रेन्स, मीट और फ़िश। ये जो है, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की लिस्ट ऑफ़ एसेंशियल मेडिसिन में भी है। इसको डिस्कवर करा गया था 1897 में, इसको आइसोलेट करा गया 1926 में और पहली बार बनाया गया 1936 में। प्रश्न है, किस वर्ष एल्बर्ट आइंस्टाइन ने भारतीय भौतिक विज्ञानी इंडियन फिजिसिस्ट सत्येंद्र नाथ बोस द्वारा क्वांटम सूत्रीकरण के आधार पर पदार्थ की एक नई स्थिति बोस आइंस्टाइन कॉन्डेंसेट की भविष्यवाणी की थी? सही उत्तर हो जाता है बी 1924 में। इसकी भविष्यवाणी करी थी 1924 में एल्बर्ट आइंस्टाइन के द्वारा एंड इसको फाइनली आइसोलेट करा गया था पहली बार 1995 में। तो ये बन गया फिफ्थ स्टेट ऑफ़ मैटर। इसके अलावा जो स्टेट ऑफ़ मैटर्स हैं वो है सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। हेलो दोस्तों, हम एसएससी के जनरल स्टडीज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं जो सीजीएल के मेंस में पूछे गए हैं। प्रश्न है, जनवरी 2021 में इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी Asia Pacific personalised health index में भारत की रैंक क्या थी? जो ये इंडेक्स है इसमें भारत की रैंक थी ए टेंथ। जो ये इंडेक्स है ये 27 इंडिकेटर्स को मेजर करता है अक्रॉस फोर कैटेगरीज। इन चार कैटेगरीज को वाइटल साइंस कहा जाता है। ये चार कैटेगरीज हैं।
Policy context, health information, personalised technologies and health services. Hello दोस्तों, हम एसएससी के जनरल स्टडीज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं जो सीजीएल के मेंस में पूछे गए हैं। क्वेश्चन है, यौन संचारित रोग यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? हमें ये दो स्टेटमेंट दिए गए हैं एंड हमें करेक्ट आंसर को चूज करना है from the options given below. जो स्टेटमेंट ए है वो है यौन संचारित रोग एसटीडी एक संक्रमित व्यक्ति से एक असंक्रमित व्यक्ति को यौन संपर्क के द्वारा फैलता है। स्टेटमेंट ए सही है। जो स्टेटमेंट नंबर बी है एचआईवी, एचपीवी और हेपेटाइटिस बी वायरस एसटीडी के लिए जिम्मेदार हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। जो सही उत्तर हो जाता है फिर वो है थ्री, कथन ए और बी दोनों सही हैं। प्रश्न है, उस प्रकार की ऋतु की पहचान कीजिए जो भारत की चार ऋतुओं का भाग नहीं है। इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाता है फोर, दक्षिण पूर्व मानसून का मौसम। ये जो दक्षिण पूर्व मानसून का मौसम है ये भारत की ऋतुओं का पार्ट नहीं है। हिंदू कैलेंडर के हिसाब से छह सीजन होते हैं जो दो मंथ लॉन्ग होते हैं। जो ये छह सीजन है वो है वसंत ऋतु यानी स्प्रिंग, ग्रीष्म ऋतु यानी समर, वर्षा ऋतु यानी मानसून, शरद ऋतु यानी ऑटम, हेमंत ऋतु जो है प्री विंटर और शीत ऋतु या फिर शिशिर ऋतु जो है विंटर। प्रश्न है, भारत के सेवानिवृत्त राष्ट्रपति माने रिटायर्ड प्रेसिडेंट के लाभों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है, भारत के पूर्व राष्ट्रपति को ढाई लाख की मासिक पेंशन मिलती है। ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट नंबर बी है, वह एक निजी सचिव, एक निजी सहायक, एक अतिरिक्त निजी सचिव, दो चपरासी और प्रतिवर्ष एक लाख तक का कार्यालय व्यय सहित एक सचिवीय कर्मचारी के हकदार हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। एंड फाइनली वह रेल, हवाई या स्टीमर द्वारा यात्रा एक व्यक्ति के साथ भारत में कहीं भी उच्चतम श्रेणी की मुफ्त यात्रा के हकदार हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। तो सही उत्तर हो जाता है फोर, ए, बी और C. Thank you for watching. दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है, सितंबर 2022 में जारी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स एचडीआई के घटते क्रम में कौन सा विकल्प देशों को सही ढंग से दर्शाता है? सही उत्तर हो जाता है ए, स्विट्जरलैंड। ये फर्स्ट नंबर पे आता है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, फिर डेनमार्क जो टॉप टेन में आता है, फिर जापान एंड फाइनली नाइजर। जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो पब्लिश किया जाता है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट ऑफिस के द्वारा, जो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम का पार्ट है।
जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, ये एक कॉम्पोजिट इंडेक्स है जो चार इंडिकेटर्स को मेजर करता है। वो चार इंडिकेटर्स क्या है? Life expectancy at birth, expected years of schooling, mean years of schooling and gross national income. दोस्तों, इस प्रश्न को ध्यान से देखिए। पहचाने कि भारत में कृषि के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन, कौन सा स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट वन है, भारत में रबी की फसलें अक्टूबर से दिसंबर तक बोई जाती हैं और अप्रैल से जून तक काटी जाती हैं। ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट नंबर टू है, भारत में रबी के दौरान उगाई जाने वाली महत्वपूर्ण फसलें हैं धान, मक्का, चना, सोयाबीन और सरसों। ये स्टेटमेंट गलत है। ये जो फसलें हैं ये उगाई जाती हैं खरीफ के सीजन के दौरान। अगला प्रश्न है, आउस, अमन, बोरो, असम, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा में धान की तीन फसलों के प्रकार हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है। तो सही उत्तर हो जाता है बी, केवल एक और तीन सही हैं। प्रश्न है, किस राज्य ने 2011 की जनगणना में सबसे कम साक्षरता दर दर्ज की है? इनमें से 2011 के सेंसस में जो सबसे कम लिटरेसी रेट वाला स्टेट है वो है ए बिहार। बिहार की लिटरेसी रेट पाई गई थी 61.80 परसेंट, महाराष्ट्र की थी 82.91 परसेंट, अरुणाचल प्रदेश की थी 66.95 percent and Kerala literacy rate में नंबर वन था एंड इसकी लिटरेसी रेट थी 93.91 परसेंट। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से घाव से अत्यधिक रक्तस्राव होता है? इनमें से कौन से विटामिन की कमी से ज्यादा ब्लीडिंग होती है? सही उत्तर है डी, विटामिन के। जो विटामिन के है ये हेल्प करता है शरीर को ब्लड क्लॉट्स को फॉर्म करने के लिए। विटामिन के पाया जाता है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में, जैसे स्पिनच, केल, लेटस और ब्रोकली। ये वेजिटेबल ऑयल में पाया जाता है, ब्लूबेरीज एंड फिग्स में पाया जाता है, एग्स, चीज, चिकपीस, सोयाबीन्स और ग्रीन टी में पाया जाता है। दोस्तों, इस प्रश्न में पूछ रहा है 2022 में अटल पेंशन योजना में जो परिवर्तन हुआ है उसके संदर्भ में कौन सा कथन सही है? स्टेटमेंट ए है, नए मापदंड के अनुसार जो आयकर दाता है या रहा है वो 1 अक्टूबर 2022 के बाद अटल पेंशन योजना में शामिल होने के पात्र नहीं है। ये स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट बी है, सब्सक्राइबर को 80 साल की उम्र में इनमें से कोई एक न्यूनतम मासिक पेंशन की गारंटी मिलेगी। ये स्टेटमेंट गलत है, जो उम्र की सीमा है वो 60 साल है। स्टेटमेंट सी है, नए नियमों के अनुसार सब्सक्राइबर केवल मासिक आधार पर योगदान कर सकता है। ये स्टेटमेंट भी गलत है, जो सब्सक्राइबर है वो मासिक, क्वार्टरली और हाफ ईयरली आधार पर योगदान कर सकता है। तो सही उत्तर है फोर, केवल ए सही है।
Thank you. प्रश्न है 18 वोल्ट की बैटरी पर कार्य करने वाला एक प्रकाश बल्ब तीन एम्पियर की करंट खींचता है, बल्ब का रेजिस्टेंस क्या होगा? इस स्टेटमेंट में अगर हमें वोल्टेज, करंट और रेजिस्टेंस के बीच में रिलेशनशिप पता है तो उस फॉर्मूले से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। फॉर्मूला है voltage is equal to current into resistance. हमें वोल्टेज दिया है 18 वोल्ट, करंट दिया है तीन एम्पियर, तो रेजिस्टेंस हो गया सिक्स ओम्स। तो सही उत्तर हो जाता है ए सिक्स ओम्स। आप बाकी के क्वेश्चंस को यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। Thank you.